नमस्कार में अपरिया धराधर 30 खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तकी प्रमुख खबरों को इंडिया पोस्ट पेमिन बांक के खात अधारकों को एक लिमिट से कैश निकालने और जमा करने पर चार्ज देना होगा इंडिया पोस्ट पेमिन बांक में यह नियम एक जनवरी से लागो हो जाएगा इंडिया पोस्ट पेमिन बांक में तीन तरह के सेविंग अकाउंट खोले जाते हैं बांक में और भी कई सुवधाएं दी जाती हैं इंडिया पोस्ट पेमिन बैंक की तरफ से दी गई जानकारी के मताबिक बेसिक सेविंग अकाउंट से हर महीने चार बार कैश निकालना फ्री होगा लेकिन इसके बाद क्राकों को हर निकासी पर कम से कम 25 रुपे का भुकतान करना होगा कोरोना का डबल वेरियंट सामने आया है जिससे डेलिम क्रॉन नाम दिया गया है ये नाम करन कोरोना के डेल्टा और ओमिक्रॉन वेरियंट को मिला करके किया गया है क्योंकि इस वक्त भारत समेट पुरे दुनिया में कोरोना वाइरिस के दोनों ही वेरियंट मिल रहे है सार्भोजपुरी भाषवा के भी पढ़ाई करवा सकते हैं दरजशल संसत के शीद कालिन सतर के दौरान महराष्टर के भाजपा सांसत गोपाल शेटी ने प्रश्नकाल के दौरान सदन में सवाल क्या था क्या सरकार देश भर के स्कूलों इस बैंट के सामने तरपन फीजदी प्रेमियम पर लिस्टिंग दिखाई है BSE पर Map My India के शेर 1581 रुपे प्रती शेर पर लिस्ट हुए है और NSE पर इसके शेरों की लिस्टिंग 1565 रुपे प्रती शेर पर हुई है रूस से पहली S-400 मिसायल सिस्टम की पहली रेजिमेंट भारत पहुँच गई है दस दिन बाद शिरू हो रहे इस नए साल 2022 में इसकी तैनाती देश के उतरी छेत्र में करने की संभावना है जहां से ये चीन के साथ पाकिस्तान की तरफ से भी किसी भी तरह का हवाई हमला रोक करदेश की सुरक्षा कर सकेगी S-400 की दूसरी रेजिमेंट के अगले साल जून 2022 तक भारत पहुचने की उमीद है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रयाग राज में आयोजित महिला सरशक्ति का अंसमेलन में 1000 करों रुपे की राशी स्वयम साहता समू के बैंक खाते में ट्रांसफर की है और 202 टेक होम ड्राशन प्लांट का भीशिलन नयाज की है वारत सरकार देश विरोधी खबरे फैलाने वालों के खिलाफ सक्त हो गई है नई IT कानून के तहट सरकार ने देश के खिलाफ प्रपगैंडा चलाने वाले लगभग 20 यूट्यूब चानल और दो वेबसाइट पर प्रतिबंद लगा दिया है जाती है जंगरणा से लेकर बिहार को विश्री शराज के दरजे को लेकर भाजबा और जिदियू में बढ़ती जा रही तलखी के बीच नितिश कुमार की पार्टी के एक सांस थने बड़ा बयान जारी कर दिया है जदियुसानसत ने कहा है कि नितीश कुमार भाजपा से गठ बंधन तोड़ने का फैसला ले पूरी पार्टियन के साथ खड़ी है जदियुसानसत ने कहा है कि नितीश कुमार जिन मुद्दों को उठा रहे है भाजपा उसे खारिश कर दे रही है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने आज इंडस्ट्री के अलग-अलग सेक्टर्स के लोगों से बाच्षीत की वितवर्ष 2022 से बजट से पहले प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी की है दूसरी बैठेक रही अमेरिका और नाटो उत्तर अट्लांटिक संगठर के सामने रूस ने अपनी लक्षमन्रेखा साफ कर दी है इसमें अमेरिका और यूरोपियन यूनियन को ये भै और गहरा गया है कि रूस और यूक्रेन के बीच अब यूद्ध छिड़ सकता है पंजाब में वधानसभा चुनाव से ठीक पहले कॉंग्रस को बड़ा जटका लगा है कॉंग्रस के मधायक राना गुर्मीद सिंग सोधी ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है इसके साथ ही पंजाब के पुर्फ मुक्य मंतरी कैप्टेन अमधर सिंग के करीबी और पुर्फ काबिनेट मंतरी राना गुरूमीद सोधी ने दिलि में भारते जुनता पार्टी का दामन थाम लिया है राना गुर्मीद सिंग सोधी, गुरू हर्ज सहाई, विधान सभा छेत्र से विधायक है, कैप्टरन अमरिंदर सिंग की कारेकाल में गुर्मीद सिंग राना को क्याबिनित मंत्री का दायर चाहा हासल था कोरोना के नई वेरियंट ओमिक्रोन के मामले बढ़ रहे हैं, स्वासमत्राले की तरफ से मंगलवार सुबह जारी किया गया, आख़़ों के रसार पिशे 24 गंटे में 5,326 नई कोरोना के सामने आहर पान चार सो पन कोरोना आक्टिव संक्रमेतों की जान चली गई है, वहीं भा हमारी की शिरवात से लेकर के अब तक कुल 3,47,52,000 लोग संक्रमेत हुए हैं, भारते रुपए के दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं, रुपया 2021 को एशिया की सबसे खराप प्रोदर्शन करने वाली मुद्रा के रूप में खत्म करेगा, ये साल रुपए के लिए कठिन रहा है, दरसल विदेशी फंड देश के शेरों से पैसा निकाल रहे हैं, जिसका रुपए पर नेगेटिव असर पढ़ रहा है, उक्टूबर देशन बढ़ते माही में भारती मुद्रा में 2,2 फीज़ी की गुरावत आई है, क्योंकि वेश्विक फंडों देश के शेर बाजार से चार अरब डॉलर निकाले हैं, देश के सबसे बड़े सारवजिनिक छेत्र के बांक भारती स्टेट बांक ने JSW ग्रूप की सबसीज़ी कंपनी JSW सीमेंट में 100 करोड रुपे का निवेश किया है, सीमेंट बनाने वाली कंपनी के बयान के नुसार, इन CCPS को कंपनी की कॉ पहाडों में हो रही बर्फबारी के बार मैदानी लाकों में भी ठंड का प्रको बढ़ गया है, राजस्तान के कुछ लाकों में पारा माइनस में पहुच गया है, वही माम टाबू में बर्फ जमने की तस्वीर देखी गई है, मौसम विभाग के मुताबिक अगले पांच दिनों तक मैदानी लाके में कम कपाने वारी ठंड बढ़ सकती है, विभाग ने इसको लेकर अलर्ट जुआरी कर दिया है, बैंक में नौकरी की तयारी कर रहे है, युमाओ के लिए एक श्रांदार मौका है, सारस्वत सहकारी बैंक लिटेड ने जूनियर आफिसर पदों क को विकास करने के साथ ही आयके स्त्रोतों को भी पुखता बनाने के लिए तमाम उपाई किये हैं, इससे रेलवे की आमदनी तो बढ़ी है, लेकिन आम लोगों की जेप पर बोज भी बढ़ा है, दरसल रेलवे ने कई पैसंजर ट्रेनों को अब एक्सप्रेस बना दिया है, ऐसी ट्रेनों को पैसंजर बनाने के लिए रेलवे ने को एक खास बतलाव भी नहीं किया है, कबीर खान की फिल्म 83 अब बहुत जल्द सिनेमा घरों में रिलीस होने वाली है, वहीं फिल्म का ट्रेलर रिलीस होने के बाद से लोगों में इस फिल्म के प्रती उत्साह काफी बढ़ गया है, 1983 विशुक अब जीत किया, असपास घूमती इस कहानी में मुखहनाय के तौर पर रनवीर सिंग नजल आने वाले हैं, बतादे की करीब डेर साल से इस फिल्म का इतजार किया जा रहा है, कोरोना के अतितिक संक्रमन वेरियन्ट ने अमेरिका में तबाही मचा नहीं ली थी, इसी के साथ अमेरिका के 92 शेहरों में मरीजों से ICU भड़ चुके हैं, प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी मंगलवार को प्रयाग राच का दौरा करेंगे और 2 लाग से अधिक महिलाओं की मौचूदगी वाले कनोंखे कारिकर में भाग लेंगे, इस कारिकर में प्रधेश के मुख्य मंत्री योगिया दितनाथ मीं मौजूद रहेंगे, सीम योगी डेड से 1 बच के 50 मिनट तक भाषण देंगे, इसके बाद 1 बच के 51 से 2 बच के 20 मिनट तक प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जलसभा को संबोधित करेंगे दूनिया भर के आतंकियों के लिए पडाखगार बना पाकिस्तान, लगातार कंगारी के दरफ बढ़ता जा रहा है देश में, महंगाई च्वरम पर है, सरकारी नोकरी करने वालों को पिछले कई महीने से सैलरी तक नहीं मिली है आलम यह है कि अगस्त 2018 में प्रधान मंतरी बरान खान के सब्ता सम्भालने के बाद से फिशरे तीन वर्षों में पाकिस्तान का रुप्या सत्तर फीजी तक गिर गया है चीन और ताइवान के पीछ आपसी मनमुटाफ बढ़ता ही जा रहा है रविवार को चीन के कुछ लड़ा को विमान बिना वतायत ताइवान के वायू सुरक्षा में घुस्पैट कर गए जिसके बाद जवाबी कारवाई करते वे ताइवान रेडियो च्छेतावनी सिस्ट जोबारा नहीं लोटने देंगी उन्हाने केंद्र और प्रदेश सरकारद्वारा महिलाओं के लिए चलाई जारें योजनाओं का भी जिक्र किया कॉंग्रिस द्वारा आगामे वधान सबाच्छुनाव में टिकेट बातने के लिए आवेदन लेने की प्रक्रियाश चुरू कर दी गई है लेकिन अब तक एक परिवार में दो टिकेट देने को लेकर फॉर्मला फाइनल नहीं किया गया है यूरोप में क्रिसमस की तयारी चल रही है ऐसे में यहां के देशों में उमिक्रॉन के फैलने का खत्राज ज्यादा बना हुआ है इसको देखते वे कई देशों ने अपने यहां प्रतिबंधों को लागू कर दिया है ब्रिटेन में कोरोना से बुरा खाल है अब राजसरकार ने ना केवल सरकार के कारियों की समिक्षा किया बलकि नई योजनाओं की भी खोशना की है जिसमें गहलोथ सरकार की तरफ से शुरू की गई उडान योजना की काफी वावाई हो रही है तारीफ करने में बॉलिवूड हस्तिया भी पीछे नहीं है खुलने के बाद कुछ मिनट बाद ही सेंसेक्स 500 से ज्यादा अंक बढ़ता दिखा गया दो पहर 12 बच्वी 6 मिनट के बाद बॉम्बे स्टॉक एक्स्चेंज का प्रमोक इंडेक सेंसेक्स 1036 दुश्रूप चार दो अंकी स्पाइडर मन नोवे होम ने बॉक्स ऑफिस पर इसे पार्क से बाहर करना जारी रखा है एक अभूत पूर्व रुपे एकटा करने के बाद अपने शुरुवाती दिन यानि कि सभी संसकरन अंग्रेजी हिंदियू तमिल तेलगु में टॉम हॉलेट और बेनिडिक्ट कमबरबाच स्टार ने 33.28 करोर का नेट दो शुकरवार एक समाने कारे दिवस पर समान रूपे मजबूत संख्या में पोस्ट किया है इसके साथ 21.4 करोर नेट सिर्फ 33 प्रतिशत की गिरावर जो असाधारन थी फिल्म के लिए प्रचार को देखते हुए जिसने स्पाइटर मैन नोवे हूम को शुरुवात में बेहद फ्रंट लोड़िट बना दिया था उतर प्रदेश में आगामी होने वाले उधान सभाज शुनाव को देखते वे आजादी की बाद से प्रदेश के इतिहास में ऐसा पहली बार होगा जब गाउ या शहर में योगी सरकार 24 घंटे की बिज़्रिया पूर्ति करेगी पिश्रे दिनों ही योगी सरकार ने अनुपूरक बजट में इस खोशना को धरातल पर लाने के लिए एक हजार करोड के बज़ट का प्रावधान किया है योगी सरकार की योजना को पूरा करड़े के लिए पूरा पिज्रिविभाग जी जान से जुट गया है भारते रुपए के दिन अच्छे नहीं चल रहे है रुपया 2021 को एशिया की सबसे खराप प्रदर्शन करने वाली मुद्रा पे रूप में खत्म करेगा ये साल रुपए के लिए कठिन रहा है दरसल विदेशी फंड देश के शेरों से पैसा निकाल रहे है जिसका रुपए पर नेगेटिव असर पढ़ रहा है औक्टूबर दिसम बढ़ते माही में भारते मुद्रा में 2.2 फीज़ी की गुरावट आई है क्योंकि वेश्विक फंडों ने देश के शेर बाजार से 4 अरब जॉलर निकाले हैं कल हमारे द्वारा पूछे के सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद आप में से जुन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है विरोत कुमार, मुनायादव, जीते नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चले बढ़ते हैं आजुके सवाल की और आजुका सवाल कुछ इस प्रकार है आपके नुसार बॉलिवुड के किस अभिनेता का अभिने आपको सबसे ज जवाब में कॉमेंट करके ज़रूर बताएं इसके साथ ही आजुके लिए बस इतना ही देश-प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूले धन्यवाद